izzatnagar मंडल का विद्युत परिचालन विभाग आप सभी लोको पायलट और सहायक लोको पायलट का स्वागत करता है। आज हम जानेंगे थ्री Phase Electric Loco को कूलिंग मोड में सेट करने का तरीका। जब भी किसी कारण से कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स का टेम्परेचर 70 डिग्री सेंटीग्रेड से ज्यादा हो जाता है तो एल एस सी लैंप प्रकाशित हो जाता है और साथ ही स्क्रीन पर प्रायोरिटी वन का फॉल्ट मैसेज आएगा और L S F I lamp भी ब्लिंक करने लगेगा और बी पी एफ ए की बत्ती भी जल जाएगी। ऐसा होने पर अगर कॉस्टिंग में सेक्शन क्लियर करना संभव हो तो सेक्शन क्लियर कर लें, अन्यथा लोको को सुरक्षित स्थान पर खड़ा करें और कूलिंग मोड की प्रक्रिया पूरी करने के बाद लोको स्टार्ट करें। सबसे पहले लोको ब्रेक लगा लें, साथ ही साथ ट्रेन ब्रेक भी लगा लें ताकि रोल डाउन के खतरे से बचा जा सके। उसके बाद थ्रोटल को जीरो पे कर दें, रिवर्सर को न्यूट्रल पे कर दें। उसके बाद बी एल डी जे के द्वारा डीजे ओपन कर दें और L S D J lamp का जलना सुनिश्चित करें और साथ ही साथ यूमीटर का नीचे आना भी सुनिश्चित करें। डीजे ओपन हो जाने के बाद बी एल की को डी से ऑफ पर लाएं, दो सेकंड इंतजार करें, फिर ऑफ से सी पर लाएं। उसके बाद यूवीए मीटर का नीचे आना, सभी पायलट लैंप्स का बुझ जाना, डिस्प्ले का बंद हो जाना, स्पीडोमीटर का भी बंद हो जाना सुनिश्चित कर लें। ये कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स के ऑफ होने की पहचान है। उसके बाद बी एल की को सी से ऑफ पे कर दें और पुनः ऑफ से सी पे कर दें। फिर हम देखेंगे कि यूवीए मीटर बैटरी वोल्टेज दिखाने लगेगा, L S D J lamp भी जल जाएगा और एम आर प्रेशर के अनुसार बी पी प्रेशर भी बन जाएगा। उसके बाद बी एल की को सी पे रखते हुए जेड पी टी के द्वारा पेंटो रेस करेंगे और you metre का उठना देखेंगे। इस दौरान स्क्रीन कार्य नहीं करेगी। उसके बाद बी एल डी जे द्वारा डीजे क्लोज कर एल एस डी जे का बुझना देखेंगे। कूलिंग मोड के दौरान सिंगल फेज 415 वोल्ट की कुल चार ऑक्सिलरी कार्य करती हैं, जिनमें दो मशीन रूम ब्लोअर कार्य करते हैं और दो मशीन रूम के स्कवेंजिंग ब्लोअर कार्य करते हैं। इस दौरान लोको को तब तक कूलिंग मोड में रखना है जब तक L S C E lamp बुझ ना जाए। L S C E lamp के बुझने के तुरंत बाद डीजे को ओपन करना है, पेंटो को डाउन करना है और बी एल की को सी से ऑफ पर करके फिर ऑफ से डी पर करके लोको को नियमानुसार एनर्जाइज कर गाड़ी कार्य करेंगे।